कर्पूरी जयंती के दिन से आशीर्वाद यात्रा का पहला दिन शुरू किया गया भावी जिला परिषद उम्मीदवार संतोष कुमार के द्वारा। सबसे पहले आशीर्वाद यात्रा जमीरा पंचायत के लक्षणपुर गांव से शुरू हुआ और जमीरा में समाप्त हुआ। लगातार आशीर्वाद यात्रा चलता रहेगा। आज हम बात कर रहे हैं जिला परिषद चुनाव, मुखिया चुनाव और कई अन्य चुनाव आने वाले हैं, जिसको लेकर हर एक जो लोग चुनाव लड़ने के उम्मीदवार हैं अपने अपने तरीके से प्रचार प्रसार में जुड़ चुके हैं। जिला परिषद के एक उभरते हुए उम्मीदवार हैं संतोष कुमार। आज हम उनसे बात करते हैं क्योंकि इनका आज से यह जो कार्यक्रम है आशीर्वाद यात्रा इन्होंने शुरू किया है। अपने पंचायत के क्षेत्र में ये लोगों के घर पहुंच रहे हैं और काफ़ी संख्या में लोग भी इनके साथ हैं और लोगों से वो अपना आशीर्वाद ले रहे हैं। आशीर्वाद का मतलब तो आप समझ ही रहे हैं कि आशीर्वाद या, जो यात्रा है उसका मतलब आप समझने वाले समझ ही चुके हैं कि किस तरीके का आशीर्वाद यात्रा होगा। आइए हम बात करते हैं सीधे संतोष जी से, बताया जाए किस तरीके की यात्रा यह है।
बड़े बुजुर्गों, सम्मानित अभिभावकों का आशीर्वाद लेना सब शुरुआती दौर में ज़रूरी होता है। और हमने राजनीतिक जीवन में 10 साल पहले राजनीतिक शुरुआत की थी लोगों की सेवा करने के लिए, और आज दो बार पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं दूसरे पद से, लेकिन अब की बार सबों हमारे जिला परिषद के क्षेत्र के लोगों ने छः पंचायत पड़ता है, वो सभी लोगों ने हमें कहा कि आप जिला परिषद लड़िए, तो हमने आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत की है कि सबसे पहले सब सभी लोगों का आशीर्वाद लेना ज़रूरी है, उसके बाद लड़ाई शुरू होगी, जो चुनाव लड़ा जाएगा जीत हासिल होगी।
जिला परिषद का चुनाव लड़ रहे हैं, कई उम्मीदवार इस बार होंगे, अपने आप को कहाँ रखते हैं? क्योंकि जिस तरीके से आपने ये शुरुआत कर दिया है, कोरोना काल में भी आपने लोगों के बीच पहुंचा और अभी फ़िलहाल चुनाव नज़दीक है।
मैं ये तो आशीर्वाद यात्रा है। मैं दस सालों से जब से राजनीतिक शुरुआत की है सेवा करता हूँ और करता रहूँगा। मुझे राजनीति में सेवा करना है और सेवा आप तो देखे हैं कोरोना काल में भी, चाहे यहाँ मैं लच्छनपुर में हूँ, उस समय जब दलित बस्ती के लोग का छत चू रहा था उस समय में हम लोग आए थे, और जिस समय कोरोना काल में डीलर की मनमानी चल रही थी उस समय भी हम लोग हम लोगों ने अनशन किया था। दो हज़ार अठारह में शुभकरणगंज की एक लड़की के साथ अन्याय हुआ था तो हमने अनशन किया था सदर अस्पताल में, वो भी आपने देखा है। लगातार हम पाँच वर्ष, आज पाँच वर्ष बैठने वाले नहीं हैं, हम लगातार संघर्ष करते रहेंगे। आज कर्पूरी जी का जन्म दिवस भी है, हम कर कर्पूरी जी को याद करते हुए जिस तरह से वो भी कहते थे, जिंदा कौम पाँच साल इंतज़ार नहीं करता, तो हम इंतज़ार करने वाले में से नहीं हैं, हम लगातार संघर्ष कर रहे हैं। आप इस देख रहे हैं।
तो ये आज से शुरुआत हुआ, क्या मुद्दा हो गया, क्या विषय वस्तु होगा? क्योंकि जिस तरीके से पहले से बहुत सारे लोग रह चुके हैं, तो क्या आपसे लोगों की क्या उम्मीदें रहेंगी, किस तरीके से कुछ?
ये देखिए, यहाँ की सबसे, इस पंचायत के सबसे बड़ा बड़ा गांव पड़ता है लच्छनपुर, अथी जमीरा जमीरा और लच्छनपुर जो गांव है, इसका जाने का रास्ता बरसात में चार महीना जो होता है ना, सबसे बड़ा कठिन होता है। रेलवे लाइन के ऊपर चढ़ के जाना पड़ता है। उस पर किसी प्रतिनिधि ने संज्ञान नहीं लिया। हमने अनशन के वहाँ पे पानी में रह के धरना भी दिया है, वो आपने देखा भी है, आपके माध्यम से सब चला भी था। हमारे गांव माने इस तरह से हमारे गांव के भी रास्ते जो पिपरहिया से जोड़ता, बीस गांव जोड़ता है सपना सिनेमा मोड़ से जाने से लिए, उस तरह के रास्तों पर प्रतिनिधि ध्यान नहीं देते हैं। और भी बातें हैं, जिला परिषद का फंड पड़ता है कि एक पंचायत से दूसरे पंचायत को जोड़ने वाली योजना जो होती है उस पर न करके मुखिया के फंड को भी के जहाँ लगता है उसी में जोड़ तोड़ मरोड़ करके पॉलिटिक्स करते हैं लोग, जहाँ लगना चाहिए।
यानी ये आज आशीर्वाद यात्रा से ये शुरुआत हो चुका है, यानी कहा जाए कि आगाज आपने कर दिया है अपने चुनावी समर का।
हम्म। हाँ। चुनाव चुनाव हम नहीं लड़ रहे हैं, चुनाव हमारे पंचायत के लोग हैं, यहाँ मित्र हैं, सब लोग अभिभावक हैं, बुजुर्ग हैं, सभी लोग मिलकर लड़ रहे हैं। हम हम क्या लड़ेंगे, सभी लोग मिलकर लड़ रहे हैं।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने सुना संतोष कुमार को, जो जिला परिषद के चुनाव लड़ रहे हैं और एक तरीके से काफ़ी समय से ये यहाँ के क्षेत्र के लोगों से जुड़े रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि चुनाव काफ़ी नज़दीक है और यहाँ के, के जो स्थानीय हैं और जन अधिकार पार्टी से भी जुड़े हुए हैं। बताया जाए कि चुनाव लड़ रहे हैं, कितना समर्थन होगा इस क्षेत्र में, क्योंकि यह तो बहुत बड़ा क्षेत्र
हमार हमारा तरफ से पूरा समर्थन बा। जितना हमार सर्किल के आदमी बा, अच्छा व्यक्ति बा, सब कोई इनका के साथ दी। ऐसे साथ दी कि इहे एगो अइसन अभी हम लौकतड़न नेता कि अभी जीतल नहीं खन, लेकिन पानियो में कूदे तड़न रास्ता खातिर, गरीब खातिर मरे पर तुल जातड़न, भूख हड़ताल कर देतड़न, भूखे सूत जातड़न कि भाई जब ले जनता के राशन ना मिली हम उठब ना। अभी तो ऐसा एको हमरा ना लुकलन नेता, विधायको ना लौकलन, जिला परिषद के तरुआ छोड़ी कोई ना लौकल। ऐसे ही दिल जीत लेलन हमार, ऐसे इनका साथ हम बानी। आ जितना हमारा परिचय के आदमी बा इनका के साथ एकदम सपोर्ट बा, हमरा खुल के सपोर्ट बा कि जे अच्छा नेता बा उनका जरूर रहे के चाही।
तो आपने सुना कि यहाँ के स्थानीय भी हैं और जन अधिकार पार्टी के एक नेता भी हैं। कहने का मतलब यह है कि लोगों का यहाँ पर काफ़ी समर्थन मिल रहा है। आपने देखा होगा कि कोरोना काल में डीलर की समस्या हो, अनाज की समस्या हो, कई तरह की समस्याओं के बीच इन्होंने संघर्ष किया है और देखना यह है कि जिला परिषद का ताज इन्हें मिलता है या नहीं मिलता, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि लोग भूलते बहुत जल्दी हैं हमारे यहाँ, क्योंकि जब लोगों का परिस्थिति अनुकूल हो जाता है बातों को भूल जाते हैं और चुनाव आते हैं कुछ और ही दिशा की ओर चले जाते हैं। सहयोगी संतोष के साथ Dharmendra Kumar, ATN city news, Ara.